हाई गाईज मेरे नामें दिप्तनों आप से देखरों आपी के चैनल दिप्तनों शील को दोस्तों अभी जो आप लोगे सामने पेज यह पेज पहले किसी दूसरे केटागरी का पेज हुआ करता था मगर आज के डेट पे ये पेज जो है एक gaming video creator का पेज बन चुका है इस पे ludoking का live streaming किया जाता है और live streaming करते हुए ये पेज जो है अभी level up program join करने के लिए भी ready हो चुका है तो level up program को कैसे join किया जाता है वो आज practically दिखाऊंगा इस video के माध्यम से तो आप लोग video पे एंट तक जरूर बने रहना दोस्तो अगर बात करो इस page के follower का तो आज के date page पे अच्छा खासा follower बन चुका है यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे follow show कर रहा है almost 50,000 around जो है follow बन चुका है और इस page पे आज के date पे सिर्फ और सिर्फ live streaming किया जाता है और वो live streaming होता है ludoking game का तो दोस्तो यहाँ पे आपको कैसे पता चलेगा कि आपका page level up हुआ है के नहीं एक तो आपको notification आता है facebook के तरब से कि level up program join करने के लिए आपका page eligible हो गया है यहाँ पे notification आएगा और आप लोग देख के पता कर पाओगे दूसरा है क्या मैंने जो level up program का criteria से वो पूरा किया के नहीं वो आपको देखने के लिए सबसे पहले आपको creator studio पे जाना है इस पे click करने के बाद आप इस page पे आ जाओगे और यहाँ पे आने के बाद आप देख सकते हो monetization के ठीक नीचे और एक option रहता है creative tools इसके अंदर ही रहता है live dashboard करके option और जब भी आप लोग इस live dashboard option पे click करोगे तो आप चले आओगे कुछ इस तरीके के interface के साथ page पे तो आभी जो आप लोग देख रहे हो यह live dashboard है और यहाँ पे ही दोस्तो आपको level up program के criteria complete हुआ है के नहीं वो मालूम परेगा और complete होने पे आपको apply करने का option भी यहाँ पर ही आएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो level up program लिखा हुआ है और level up program creator बनने के लिए जो eligibility criteria है वो कौन सा कौन सा complete हुआ है वो देखने के लिए आपको यहाँ पे आना है यहाँ पे 6 criteria रहता है और 6 में आभी आप देख सकते हो 6 के 6 हो में tick mark आ गया है जब आपका complete नहीं होगा तो tick mark नहीं रहेगा जब 6 के 6 में tick mark आ जाएगा तो आपको पता चल जाएगा कि आपका page जो है eligible हो गया है level up करने के लिए और आपको उपर से notification भी blink करना शुरू होगा यहाँ पे आप देख सकते हो apply now करके option आ रहा है यहाँ पे लिखा हुआ है you can now apply to receive star during your live game stream star का मतलब ही होता है जो आपको star देगा आपके audience और जिससे आपको level up program के दुआरा पैसा earning होगा तो यह instrument से different है तो यहाँ पे आपको देख सकते हो जो apply button है वो भी देखने के लिए मिल जाएगा यहाँ पे click करके ही आपको level up program को join करना है तो eligibility for the program जो है 6 criteria रहता है उसके ठीक नीचे ही आपको option जो है visible हो जाएगा जब तक यह criteria complete नहीं होगा option यहाँ पे जो देख रहे हो update information invisible है ऐसे ही invisible रहेगा जैसे ही complete होगा 6 के 6 criteria तो आपको यहाँ पे apply करने का option आजाएगा और criteria क्या है इसके उपर already detailing में वीडियो है अगर कोई भी दोस्त मिस किये हो तो channel पर जाके देख सकते हो इन सारे criteria के उपर detail में वीडियो मिल जाएगा तो अभी process के तहत मैं दिखाऊंगा आपको apply कैसे करना है तो आपको simply से यहाँ पे apply पे click करना है तो मैंने click कर दिया और यहाँ पे आप देख सकते हो accepting level of program terms of service मतलब आप इस program को join करने के लिए facebook के जो rules guidelines से उसको मान रहे हो और उसको agree कर रहे हो तो आपको simply से I agree पे click करना है तो मैंने अभी click कर दिया जैसी click करूँगा यहाँ पे आप देख सकते हो congratulation करके लिखा हुआ आएगा your application was approved and you are now able to receive start during your live game stream लिखा हुआ आ रहा है तो अभी आपको setup करने के लिए बोल रहे है setup start तो इसके लिए आपको bank detail डालना होता है तो आपको simply से आप इस setup start पे click करना है जैसी click करूँगा आपके सामने दो option आएगा ऐसे आपको दिखने के लिए मिलेगा your payment account करके एक रहेगा create new account मतलब क्या आप new account create करो और in stream add को monetize करते हुए bank detail वगरा सारे detail जैसे डाला जाता है create new account को अगर आप select करके add करोगे तो आपको भी वो ही detail वो ही तरीके से डालना है मगर आपने अगर आपके page को पहले से ही in stream add या फिर कोई भी दूसरे मतलब जो tools होते हैं उससे monetize करके रखे हो और वो ही आप चाहते हो bank detail इस वाला payment method पे भी set करने के लिए तो आप वो भी कर सकते हो तो यहाँ पर already इस case पे इस page के honor का bank detail add है तो मैं simply से new create account option को click नहीं करोंगा select कर लोंगा जो उनका पहले से bank detail format जो उनका है वो मैं select कर ले रहा हो मगर आपके case पे हो सकता है कि आपका पहले से account ना हो पहले से bank detail ना डाला गया हो उस case पे आपको create new account पे click करके फिर आपको add पे click करके जो भी details मांगेगा वो feel करना है और वो कैसे feel करना है अगर आप एक instrument monetization देख लोगे तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा आप मैं simply say add पे click करूँगा क्योंकि यह already जो है detail वगरा डाल के रखा है यह page already instrument से monetize है तो मुझे further create करनी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है इस case पे तो मैं add पे click कर दूँगा तो मैंने click कर दिया और यहाँ पे आप देख सकते है अभी लिखावा आ रहा है you are all set इसका मतलब है you can now reach millions of people everyday while getting paid directly on facebook इसका मतलब है आपका सब कुछ जो है setup हो चुका है और आप अभी पैसा income करने के लिए और लोगों तक पहुचने के लिए ready हो via level up program तो आपको यहाँ पे done पे click कर देना है जैसे done पे click कर दोगे process जो है वो खतम हो जाएगा और आपका ज से monetize हो जाएगा आपको तुरंत यहाँ पे star receive करके option दिखने के लिए मिल रहा है और यह अभी बहुत सारे लोगों को आ रहा है इसको ignore करना यहाँ पे facebook का कुछ बग है glitch है यह automatically ठीक हो जाएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो star receive बाला option आ गया है level up program को join करते हुए अभी this month कितना star मिला है वो भी यहाँ पे show करेगा और यहाँ पे आप जादा जानकरी चाते हो star payout के बारे में तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा detail और यहाँ पे आपको contact payout support का भी option है तो यह सारे के सारे चीज जो है star receive होने का जो भी option है वो आपको इस तरफ मिल जाएगा जैसी आप level up program को join कर लोगे monetize कर लोगे और यहाँ पे दोस्तों एक जो सुनेरा मौका है नए gaming creator का या friend logo के लिए आपके वो है के send level up invite मतलब आपका page अगर level up program join कर लेता है monetize हो जाता है तो आप दूसरे friend को भी invite कर सकते हो level up के लिए मगर यह ध्यान रखना है जो level up के criteria है वो fulfill हो जाए उस page पे तभी आप जो है invitation send करना नहीं तो आपका invite का कोई meaning नहीं रहेगा या पर आप देख सकते हो invite gaming creator to level up मतलब आप as a level up creator दूसरे gaming creator को request send कर सकते हो level up को join करने के लिए तो यह भी facebook ने एक option देखे रखा है या पर आप देख सकते हो new invite gaming creator to level up तो यह भी बहुत बरि join कर लेगा तो आपको भी मिलेगा और उसके साथ star receive होना शुरू होगा तो मजा ही आ जाएगा और star कितने होने पे मिलेगा और इसका क्या rate रहता है उन सारे चीजों के उपर detail में video channel पे already है hope guys आज के इस video से आप लोग को पूरा पता चल जाया है कि कैसे level up program को join करना है और हो होने के बाद क्या कुछ आपको शो करेगा अगर वीडियो पसंद आया है दबा के लाइक कर देना कोई भी दोस मिलेचर पर ने नहीं हो चैर को subscribe करके बेल और शुरू दबला नहीं तक है ऐसी वीडियो आने बले बक्त पर सबसे पहले आप तक पहुँचे आज के इस वीड पित नहीं मिलता हो आगले वीडियो के साथ तक आप लोग खुश रहो आबाद रहो और में पुप करनाम करें दोस्तों बाई